बारिश के मौसम में जब कुछ मीठा खाने का मन हो तो बनाइए ये meethepakode. इसे गुलगुले भी कहा जाता है। ये बनाने में तो इजी है ही, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। Hello friends, welcome back to my channel BeVegwithGeet. आज मैं बनाने वाली हूँ meethepakode. जैसे कि आजकल त्योहारों का मौसम है, सावन का महीना है, तीज है, राखी है, तो मीठा तो घर में बनता ही है। और सबसे पहले मीठा क्या बनता है? हलवा। लेकिन आज हम हलवा नहीं बनाएंगे, आज हम बनाएंगे meethepakode. इसमें भी वही सामान डलता है जैसे कि आटा, चीनी, घी, और ये बहुत ही इजीली बन जाते हैं। meethepakode बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में। पकौड़े बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप आटा और वन थर्ड कप चीनी, यानी कि एक तिहाई कप चीनी, सौंफ और इलायची पाउडर। सबसे पहले हम चीनी को घोल लेते हैं। एक पैन में हम लेंगे वन थर्ड कप चीनी और टू थर्ड कप पानी। हमें इसकी कोई चाशनी नहीं बनानी, हमें सिर्फ तब तक इसे घोलना है जब तक इसकी चीनी घुल नहीं जाती। हल्का सा गर्म होते ही इसकी चीनी घुल जाएगी। हम फ्लेम को बंद कर देंगे। देखिए चीनी अच्छे से घुल गई है। अब हम इसे ठंडा होने देंगे। तब तक हम एक बोल में लेंगे एक कप आटा। इसे थोड़ा हम फैला देंगे और जो हमने चीनी का पानी रेडी किया था वो हम इसमें धीरे-धीरे डालेंगे। सारा एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएंगे और फिर बैटर स्मूथ नहीं बनेगा। और एक विस्कर की हेल्प से हम साथ-साथ इसे चलाते जाएंगे ताकि हमारा एक स्मूथ सा बैटर रेडी हो, इसमें कोई लम्स ना हो। आप चाहें तो चीनी की जगह गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं। बस रेशो आपको यही रखना है कि अगर आपने एक कप आटा लिया है तो वन थर्ड कप यानी कि एक तिहाई कप चीनी या गुड़ लेंगे। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप थोड़ा एक्स्ट्रा ले सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और एक चम्मच सौंफ। अगर इलायची पाउडर आपके पास नहीं है तो आप इलायची को भी कूट कर डाल सकते हैं। ये देखिए कितना स्मूथ पेस्ट रेडी हुआ है और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रखनी है, ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ी और ना ही पतली। इसे हम आधे घंटे के लिए रख देंगे। ये देखिए आधा घंटा हो गया है और ये घोल अच्छे से सेट हो गया है। और इसको हमें इतना ही गाढ़ा रखना है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना। अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। हम एक कढ़ाई में लेंगे घी। आप चाहें तो तेल भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे घी लिया है क्योंकि मीठी चीज़ें घी में ही टेस्टी बनती हैं। घी को हम मीडियम टेम्परेचर पर गर्म कर लेंगे और चेक कर लेंगे। ये देखिए कि डालते ही पकौड़ा एकदम से लाल भी ना हो और नीचे डूबा भी ना रहे। हमारा घी एकदम ठीक से गर्म है। अब हम इसमें सारे एक एक करके पकौड़े हाथ से डाल देंगे और अभी हमें इन्हें चलाना नहीं है, इसे हल्का सा सिकने देंगे मीडियम फ्लेम पे। जब ये हल्के हल्के सिक जाएंगे तो अपने आप ही अलग होने लग जाएंगे और इस तरीके से इसके ऊपर घी डाल के हम इसे पलटा देंगे।
बहुत जल्दी से नहीं पलटाना, नहीं तो ये सारे टूट के बिखर जाएंगे। जब ये हल्के से सिक जाएं तभी इन्हें पलटना है। देखिए धीरे धीरे फूलने भी लगे हैं, कितने सॉफ्ट और फूले फूले से पकौड़े बने हैं। इसे दोनों तरफ से अलट पलट के हम गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे और अब हम इसे घी में से अच्छे से घी छान के निकाल देंगे। ये देखिए पकौड़े का कलर कितना अच्छा आया है और एकदम ये फूले फूले पकौड़े बने हैं। अगर आपको हाथ से डालने में दिक्कत होती है, आप स्पून की हेल्प से भी इस तरीके से डाल सकते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपको बैटर तब तक डालते रहना है जब तक चम्मच खाली नहीं होता। एकदम से हटाएंगे तो पकौड़ा फैल जाएगा। देखिए ये भी अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इन्हें भी हम घी से निकाल लेते हैं। पकौड़े हमारे सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। इन पकौड़ों को आप तीन से चार दिन तक स्टोर कर सकते हैं और आप इसे भोग प्रसाद में भी चढ़ा सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं।
वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, घंटे का बटन दबाना ना भूलें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।